Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlog. तो मैंने जो अभी पिछला व्लॉग डाला है वो जहाँ पर एंड किया था तो उसके आगे से मैं कंटिन्यू कर रही हूँ। नाश्ते में मैंने किया ब्रेड बटर, साथ में दिया ने भी दिया। देखो वहाँ बैठ के इंजॉय कर रही है अपना नाश्ता। फ़ोन जो है नहीं है उसके हाथ में क्योंकि अच्छी खासी डांट पड़ी है फ़ोन देखने के पीछे। कल इसका पेपर है तो इसकी भी तैयारी करवानी है। उससे पहले जो है मैं लंच बना लेती हूँ। ब्रेकफास्ट में काफ़ी देर हो गई थी तो मैंने कहा लंच जो है टाइम से बना लेती हूँ, भले ही दो तीन घंटे बाद करें लेकिन बना हुआ हो तो टेंशन नहीं रहती है। तो मैंने कढ़ाई गैस पे चढ़ा के उसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल दिया, फिर हींग डाला, फिर जीरा डाला। Then उसके बाद मैं यहाँ पर प्याज और लहसुन जो मैंने कट करके रखे हुए थे वो डाल दिए हैं। इसको अच्छे से पहले तो मिला लेंगे इस तरीके से। और साइड में ना दाल मैंने बॉईल करके रख दी है ऑलरेडी। मैंने ना दस बजे के करीब सोच लिया था कि मुझे नाश्ते में क्या बनाना है और लंच में क्या बनाना है। नाश्ते में मैंने सोचा था पोहा बनाऊंगी, लेकिन था नहीं, लेकर आ गई थी मैं, लेकिन हिम्मत ही नहीं थी। फिर उसके बाद तो मैंने कहा ब्रेड बटर से काम चला लेते हैं, क्योंकि दिया का क्या था कि मैंने कुछ चीज़ें उसको थोड़ी बहुत खिला दी थी तो उसकी मुझे इतनी ज़्यादा कोई टेंशन नहीं थी। फिर यहाँ पर देखिए मैंने इसमें डाल दिए हैं टमाटर और नमक डालूंगी, थोड़ी सी लाल मिर्च डालूंगी और हल्दी पाउडर डालूंगी। इसके अलावा और कुछ नहीं डालूंगी। नमक भी मैंने बहुत कम डाला है क्योंकि जब मैंने दाल बॉईल की थी तब भी अच्छा खासा नमक उसमें डाल दिया था। तो बस हल्दी डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड करूँगी। पहले तो इसी तरीके से ऑयल के साथ ही प्याज, टमाटर और मसाले मिक्स कर लूँगी। तो पानी इसमें डलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि फिर नीचे लगने लगेगी तो अजीब सी खांसी टाइप जो आती है ना वो आने लगेगी। तो यहाँ पर बहुत थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया है, बाकी दाल में भी काफ़ी पानी होगा और बाद में ऊपर से भी ऐड होगा। फ़िलहाल मसाले के लिए इतना बहुत है। मसाला हम बीच बीच में खोल के चेक करते रहेंगे। तो मैं इसमें ना थोड़ी सी रंग वाली मिर्ची डालना भूल गई थी। काली दाल है तो एकदम पीली पीली भी अच्छी नहीं लगती, तो हल्दी डाली है तो ये भी डाल देती हूँ, कलर बहुत अच्छा सा आएगा। फिर मैंने इसको ना ढक दिया था ताकि मसाला जो है अच्छे से पक जाए। अभी मैं चेक करूँगी तो ये देखिए मसाला ना कुक हुआ नहीं था, इसमें थोड़ा सा पानी और डलेगा। तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दिया था और फिर से इसको कम से कम दो मिनट के लिए मैंने पकने के लिए छोड़ दिया था। अभी इस टाइम पर मसाला हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। वीडियो जो है फास्ट मोड में होती है, अदरवाइज़ टाइम तो उतना ही लगता है कुकिंग में जितना लगना चाहिए, जितना लगता है एक रेसिपी में। तो दाल मैंने इसमें ऐड कर दी और ये बहुत छोटा वाला साइज़ है काली मसूर की दाल का। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है, काफ़ी गाढ़ी गाढ़ी लग रही है। इसके अंदर पानी डालूंगी, इसको दो से तीन मिनट अच्छे से मैं पकाऊंगी, फिर इसके बाद मैं गैस बंद कर दूंगी, हमारी दाल हो जाएगी तैयार। देखिए अभी मैं अगर इसको पकाती हूँ तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, तो इसमें पानी डालना ज़रूरी है।
और हमको वैसे भी खानी है चावल के साथ तो चावल के साथ तो थोड़ी ग्रेवी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर हमारी दाल पक रही है अच्छे से। अभी मैं इसे ढक के भी पकाऊँगी और साइड में मैंने जो है जीरा राइस बनाने की तैयारी करनी स्टार्ट कर दी है। कुकर अच्छे से वॉश करके गैस पे चढ़ा दिया है। मेरे पास दो कुकर है, तीन लीटर का है और ये जो है, ये है डेढ़ लीटर का। मुझे इसी में ही दाल उबालना अच्छा लगता है क्योंकि बहुत छोटे साइज़ का है, खाना हमारे यहाँ कम बनता है और चावल के लिए भी ना मैं इसका ही इस्तेमाल करती हूँ।
सो फ्रेंड्स लंच तो हमारा बन चुका है और अभी करना नहीं है, थोड़ी देर बाद करेंगे मैं और दिया। दोनों ने ही अभी कुछ देर पहले ही ब्रेकफास्ट किया था। तो दिया का जो है मैथ्स ओरल का पेपर है कल, लेकिन मैं उसको रिटर्न की तैयारी करवा रही हूँ क्योंकि ओरल तो बच्चा कर ही लेता है, रिटर्न में थोड़ी बहुत दिक्कत होती है, प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे मैं करा रही हूँ। कुछ चीज़ें ना ये जितनी बार मैं इसको सिखाती हूँ उतनी बार भूल जाती है, सब कुछ अच्छे से कर लेती है। अभी मैं इसको ना बैकवर्ड काउंटिंग करवा रही हूँ तो ये बहुत कंफ्यूज हो रही है और हर बच्चा होता होगा उसमें कंफ्यूज। तो बस लगी पड़ी हूँ मैं थोड़ा प्यार से थोड़ा डांट के समझाने में। वैसे इसके साथ ना मस्ती करने में मुझे बड़ा मज़ा आता है। और ये टेबल चेयर इसने ना खुद निकाली है, इसने अभी अच्छे से साफ़ भी नहीं करी होगी। करी थी दियो साफ़? हाँ भाई करी थी, करी थी। मैं सो रही थी, मेरी आँख लग गई थी लंच बनाने के बाद, तो बस इसने उतनी देर में सारा काम कर डाला। और आपको थोड़ी सी बैकग्राउंड वॉइस आ रही होगी क्योंकि आजकल देखिए टाइम चल रहा है फेस्टिवल का और पंखे वगैरह चलाओ तो ठंड लगती है, तो खिड़की दरवाजे अच्छे से दरवाजे खुले रहते हैं, जाली वाला बंद रखती हूँ, बाकी खुला रहता है तो काफ़ी ज़्यादा शोर आता है रोड का, बट थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर इस टाइम देखो कितने ज़्यादा गुस्से में हूँ, कितना मैं डांट डांट के उसको पढ़ा रही हूँ। थोड़ा सा होना चाहिए डर, डर होना चाहिए, है ना भाई दियो?
हमारी में से सूट निकालने गई थी जो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, उससे पहले दिखा देती हूँ अपनी ये क्रॉकरी। तो ये प्लास्टिक नहीं है, ये पता नहीं क्या कहते हैं इसको। <laughs> तो ये मैंने निकाल लिया है, नमकीन बिस्किट और कुछ और इसमें सर्व हो सकता है। ट्रे के साथ ही आया था ये, हंड्रेड रुपीज़ का आया था शायद। और ये छोटे छोटे से, ये शायद चटनी के लिए है, दोनों तरीके की समोसे की चटनी, जैसे ग्रीन और मीठी वाली। और समोसे अगर खाने हैं तब भी ये वाली एक निकाली हुई है इसके साथ की मैंने, तो मैंने ये भी निकाली, किचन में ही रखूँगी, अदरवाइज़ मुझे तो याद ही नहीं कि मैं ये भी ख़रीद के लेकर आई हूँ। नीचे जो मेरे पास शोकेज है ना किचन में जो रखा हुआ है छोटा सा सिलेंडर के पास, उसमें रखूँगी ये अच्छे से कवर करके, पन्नी में करके, ताकि धूल मिट्टी भी ना रहे। और सूट दिखा देती हूँ। सूट ये गर्म सूट है, ये दिया के बर्थडे के टाइम पर मेरी मामी लेकर आई थी। सर्दियों का सूट है, उस टाइम सर्दियाँ ही थी दिया के बर्थडे के टाइम पे, तो सोच रही हूँ इसको सिलने के लिए दे देती हूँ, सिल जाएगा टाइम से तो पहना जाएगा। तो ये तो दुपट्टा है इसका, ये कुछ इस तरीके का। हो गई थी बैटरी लो, एकदम बंद हो गया, मुझे पता ही नहीं चला। सूट दिखा रही थी मैं आपको, दुपट्टा दिखा चुकी थी, फिर भी एक बार और दिखा देती हूँ। ये इसका दुपट्टा है, कुछ इस तरीके से फ्लावर्स बन रहे हैं बीच बीच में, और ये बॉर्डर इसका शॉल की तरह ही होता है, आपको पता ही होगा। और ये है सूट, सूट है हल्का हल्का सा, बहुत छोटा छोटा सा स्टोन का वर्क हो रखा है, सिर्फ इसी उस पर ब्राउन कलर पे कोई वर्क नहीं हो रखा, ये जो लाइट लाइट है उस पर ही जो है वर्क हो रखा है। और वीडियो पता नहीं क्यों अजीब सी आ रही है, पता नहीं। तो ये कुछ इस तरीके का सूट है, ये नीचे आएगा शायद, हाँ ये नीचे आएगा सारा ये वर्क वगैरह। और इसमें सलवार भी शायद, सलवार ये प्लेन है। तो ये मुझे अभी सिलवाने के लिए देना है, और कहाँ देना है मैं थोड़ा सा कंफ्यूज है, क्योंकि मैंने ना पिछले साल भी दो सूट सिलवाए थे। जितनी लेंथ में बोलती हूँ, आजकल आपको पता ही है लॉन्ग लॉन्ग चल रहे हैं, पता नहीं क्यों छोटे छोटे से सिल देते हैं अपनी मर्जी के, और फिर अजीब तरीके के सिलते हैं, कोई फिटिंग ही नहीं आती है। तो अभी मैं ढूंढ रही हूँ कोई अच्छा सा टेलर मुझे मिल जाए। अपने इधर तो नहीं दूंगी इस बार, क्योंकि वो पहले वाले सूट भी ना मेरे अच्छे अच्छे वाले हैं। आंटी ने जयपुर से भेजा था, नेहा लेकर आई थी एक नोएडा से दिया के फोर्थ बर्थडे पे, मेरे दोनों सूट नाश कर दिए थे। तो अब मैं ये वाला नहीं दूंगी, ये मैं कहीं और ही दूंगी। पढ़ने बैठ जाओ तुम जरा, चलो टेबल कंप्लीट करो। हो गया पूरा? दिखाना।
और ये नंबर नेम्स लर्न करो। हाँ ये नंबर नेम्स ही तो है। ओ एन ई वन ये तो आता ही है। टी डब्ल्यू ओ टू कटोरी पे बैठ जा बेटा। नीचे लगा दूँ, नीचे रख दूँ। चल। इसको तीन तीन बार लिख। मैंने लाइन लाइन ड्रॉ कर दिया। लिखोगे जितना उतना प्रैक्टिस होगी और बोल बोल के लिखना है। आया समझ में? कि नहीं?
आगे तो
जाओ करके आओ, चप्पल पहन के।
भारी लग गया।
बारी लक्की है, लक्की क्या होता है
चलो मैं आपसे बाद में बात करती हूँ। या जो है अपना काम करिए तो मैंने कहा चलो मैं आप लोगों से बातें कर लेती हूँ क्योंकि मेरे पास करने को कुछ भी नहीं है। लंच बन चुका है, करना है और बाकी पूरा घर अच्छे से क्लीन है। दिवाली तक मैं इसको ऐसे ही रखने वाली हूँ। दिवाली के बाद भी मेंटेन करके रखूँगी, लेकिन अभी क्या है ना कि मैं कुछ चेंजेस नहीं करने वाली घर में, बस थोड़ा सा ऐड करूँगी दिवाली से एक दो दिन पहले कुछ थोड़ा सजावटी सामान, ज़्यादा कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ सेलिब्रेशन नहीं करना है। खाना बनाऊँगी, दिया को जो करना है वो करने दूँगी, जो इसको चाहिए वो दिला दूँगी। बाकी बहुत ज़्यादा मुझे कुछ नहीं करना क्योंकि बड़े पापा को अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। पापा गए थे तब भी कुछ नहीं किया था, दीपक गए थे तब भी कुछ नहीं किया था, तो अब भी कुछ नहीं, क्योंकि बड़े पापा भी हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा महत्व रखते हैं। और बहुत सारे फेस्टिवल देखिए आते हैं, हम सेलिब्रेट भी करते हैं, हर साल ही करते हैं, लेकिन ये एक प्यार होता है, एक सम्मान होता है। जाने के बाद भी, रहते हुए भी करते हैं हम उनका कहना मान के, और जाने के बाद भी होना चाहिए हर किसी की फैमिली में इतनी, इतना प्यार, इतनी बॉन्डिंग तो होनी चाहिए ना। बाकी त्यौहार तो हर साल ही आते हैं, खाली तो नहीं जाने देते हम, पूजा करेंगे अच्छे से करेंगे, बड़ी मम्मी के घर पे भी होगी। बाकी ज़्यादा कुछ मैं तो नहीं करूँगी। दिया को जो है मैं जो भी इसको चाहिए, इसको भी क्या करना है, इसको भी ज़्यादा कुछ नहीं करनी है। कोई छोटे मोटे से इसके बम आएंगे, वो लहसुन बम जो ऐसे फेंकने पे फूट जाते हैं, वही आएंगे, वो मैं इसको ला के दूँगी। इसको थोड़ी सी लाइटिंग चाहिए वो भी करके दूँगी, है ना। इसका मन तो मैं बिल्कुल भी नहीं मारती हूँ, इसको खुश रखने की मैं बहुत ज़्यादा कोशिश करती हूँ। बाकी अपना मैं कोई इंजॉय नहीं करती हूँ, आपको पता ही है। मैं वैसे भी नहीं करती, इतना ज़्यादा मुझे कुछ खास पसंद नहीं है। मैं यूट्यूब पे आई थी, आप लोगों को पता होगा, तो मैं हमेशा से यही बोलती थी कि मैं ऐसा करना चाहती हूँ, मैं अपनी बेटी के लिए कुछ करना चाहती हूँ। तो मैं बेटी के लिए ही आज तक जो है करती आ रही हूँ। मैंने यूट्यूब पे आके कुछ फालतू नहीं किया है। आप मुझे फालतू खाते पीते नहीं देखते और आप मुझे फालतू घूमते फिरते भी नहीं देखते, ना मैं मॉल जा रही, ना मैं बाज़ार के चक्कर लगा रही। आप मुझे ये सब करते हुए भी नहीं देखते होंगे यूट्यूब पे। हालांकि ऐसा नहीं है कि कुछ कमी हो, घर वाले भी मेरे किसी चीज़ के लिए मना नहीं करते, मायके वाले भी ना मेरे, मैं जिस चीज़ पे हाथ रखूँगी वो मुझे मिल जाएगी, या मैं जिस चीज़ की डिमांड करूँगी वो मुझे मिल जाएगी, लेकिन मैं नहीं करती। मेरी बहन को भी मैं कुछ भी बोलूँगी वो भी मुझे दिलवा देगी। वो पहले भी बहुत सारी चीज़ें करती थी मेरे लिए।
जब मैं यूट्यूब पे नहीं थी या मैं जब मेरी शादी हुई हुई थी तो मेरे को बहुत सारे मतलब ड्रेसेस अच्छे अच्छे मिलते रहते थे मम्मी की तरफ़ से, नेहा की तरफ़ से। ऐसा नहीं है कि यूट्यूब पे आने के बाद चेंजेस हुए हैं। जब हाँ मैं यूट्यूब पे आई थी तो काफ़ी मेरे में मतलब यूट्यूब पे आने के बाद और अब में काफ़ी फ़र्क आया है। उस टाइम मेरा फेस सूजा पड़ा था, मैं बहुत ज़्यादा सदमे में थी, दीपक नहीं थे और दीपक गए गए थे तो मैं बहुत ज़्यादा मतलब डिप्रेशन में थी। यूट्यूब पे आके मैं बहुत चेंज हुई हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा चेंज हुई हूँ यूट्यूब पे आके। ऐसा नहीं कि सडन चेंज हो गए, मुझे साल डेढ़ साल लगा है। बातचीत मैंने करना सीखी और अपने अंदर थोड़ा सा मैं चेंजेस लाई हूँ, वरना मैं कुछ भी पहन के आ जाती थी, कुछ भी पहन के आ जाती थी। अच्छे अच्छे कपड़े मेरे पे पहले भी थे आ, आप देखते होंगे अच्छी साड़ियाँ, और पहले तो मैं मतलब बिल्कुल ही अलग थी। अब वो बात तो खैर आ ही नहीं सकती, लेकिन फिर भी थोड़ा मैंने अपने आप को इम्प्रूव किया है। और यूट्यूब पे जब मैं बात करी यूट्यूब की, तो यूट्यूब में भी काफ़ी फ़र्क आया है। यूट्यूब कितना ईजी लगता था उस टाइम पर, मेहनत तो थी, मतलब चैनल ग्रो करने में उस टाइम पे मेहनत थी। आजकल चैनल ग्रो करने में कोई मेहनत नहीं। आजकल जैसे होता है ना, आप रो दो, झूठा मूठा रो दो, आप कहानियाँ क्रिएट करो, आपको कंटेंट बनाना है, फेक कंटेंट बनाना है, आराम से चैनल फटाफट से वायरल हो जाता है। पहले ऐसा कुछ नहीं था, पहले आपको लोग ढूंढते थे, बहुत ही कम लोग थे जो सच्चे थे, उन्हीं की वजह से ना आ, मतलब जो आजकल कहानियाँ कर रहे हैं या फिर जो नाटक करते हैं, कुछ महीने नाटक नाटक चलता है, फिर उसके बाद उनका असली रंग आप लोग देखते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर हैं ऐसे सच में, उनकी वजह से ना आज को जिनको जेन्युइन हेल्प की ज़रूरत है ना, उनको नहीं मिल पाती, सच में नहीं मिल पाती। अब मतलब ऐसे लोग आ गए हैं ना कि बस सबकी कहानी सेम, वो देखते हैं वो इस तरीके की वीडियो बना रहा है तो हमें भी ऐसा कंटेंट बनाना है, तो फिर वो चीज़ ना फिर लोग किस किस पे ट्रस्ट करें, और लोगों को समझ में आता है ये उसकी कॉपी कर रहा है तो फिर ये फेक है, उसकी हेल्प नहीं होती है। थोड़ा सा तमाशा देखने में लोगों को मज़ा आता है। आ, मेरे चैनल पे लोग कहते हैं व्यूज़ कम है, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे, तो मैं तमाशा भी तो नहीं कर रही। तमाशा देखने के लिए भीड़ इकट्ठी हो जाती है ना, तो मैं तमाशा नहीं करती तो भीड़ इकट्ठी नहीं होती मेरे चैनल पे, सच में नहीं होती। जो मेरा कंटेंट कई सालों से चला आ रहा है, सेम चला आ रहा है, बाकी ज़्यादा चेंजेस मैं नहीं कर पाती हूँ। और कुछ अगर मैं टाइटल थंबनेल कुछ डाल भी देती हूँ ना, तो मुझे ऐसा लगता है यार मम्मी सवाल करेंगे, रिश्तेदार सवाल करेंगे, वो कहेंगे इसको क्या हो गया, ये कैसे पागल हो गई, तो इस वजह से मैं ज़्यादा नहीं करती। हाँ, कुछ लाइंस है, कुछ कैची चीज़ें मैं डालती हूँ जो कि मैं बोलती हूँ वीडियो में, वो मेरे डायलॉग होते हैं, वो मैं बोलती हूँ तो फिर मैं वो लाइन वो ही डाल देती हूँ, मैं कुछ अलग से नहीं डालती। और वो लाइन आपको देखनी है कि मैंने किस वे में बोली है, ये नहीं कि मैं लाइन ऐसे ही कुछ भी डाल रही हूँ और वो वीडियो में वो लाइन है ही नहीं।
तो यूट्यूब पे बहुत सारे चेंजेस हुए हैं और यूट्यूब पे इतने चेंजेस अभी हो रहे हैं ना, लोग यूट्यूबर इतने नाटक कर रहे हैं मतलब मोनिटाइजेशन मोनिटाइजेशन बंद हो गया, रो रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, रो रहे हैं, काफ़ी रो रहे हैं। मुझे मतलब इतना ताज्जुब हो रहा है उनको देख के, यार क्यों इतना नाटक करो, सबके साथ ये सब चीज़ें हो रही है, बस सबके बताने के तरीके अलग है, कोई समझदारी से बता रहा है और कोई जो है ना उनको एक कंटेंट मिल गया नाटक करने का। बहुत ताज्जुब होता है यार सच में। तो चलो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। होप सो आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपनी फैमिली फ्रेंड के संग। Bye bye.